अब तक जिन्होंने क्रू मीडिया रूम यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वे नीचे दिएगे सब्सक्राइब बटन को दबा कर पहले सब्सक्राइब टीजिए और अगर हमारे चैनल की अपडेट को जानना चाते हैं तो उसके बगल में दिएगे बेल आइक नमस्का चिन्ने राधा इंजिनेरिंग संस्ता की क्रूम इसके और से आपका कंदस्वा में आज का मुक्य समाचा कुछ इस प्रकारे हैं JSW पारादी बंदरगाप पर अवशक मोडिफिकेशन के मादियम से जीरो ब्लेकडाउन यव मलागत की बचट किये हमारी एंडे के समूग JSW IOT शिपिंग रूट में S3 कन्वेर से S4A, S4B के चैन योग ये इसमें स्प्लिटर गेट हैं और OEM के डिजाइन अनुसार स्प्लिटर गेट की स्थिती को गेर कैम स्विच के मादियम से इसको इंगित की जाती है लेकिन प्रकरिया के दोरान कई बार CCR स्कैडा में ये गेट की स्थिती सही परकार से प्रदर्शित नहीं हो पाती थी और लोडिंग के समय उच्छ कमपन के कारण से भी इसमें गलतिया हुआ करती थी तो हमारी क्रू टीम ने इसमें हैवी डूटी लिमिट स्विच को लगाय जाने की बदोलत अब उन सभी दिक्कतों से पोर्नूरूप से निजात पाई जा चुके हैं और वेगन टिपलर येवं शिप लोडर जैसी यंतरों की कुछ हिस्सों को इलक्रोनिक्स बोर्ड के मादियम से संचालित किये जाते हैं और इसके वज़े से उसमें समस्या उत्पन होने पर तो इसे बदले जाने में अधिक लागत येवं अधिक समय की बरबादी उत्पन होकर इससे हमारी उत्पादन प्रभावित होने का कारण भी बनी हुई थी और इस बात को ध्यान में रखते हुए हमारी संस्ता के इलक्रोनिक्स एक्सपर्ट श्री मुकेश कुमार जी ने अरियर के मादियम से इसके कुछ मुक्य दिक्कोतों को बिना OEM समर्तन के ठीक कर निरंतर रूप से जीरो बेकडाउन एचिम्वेंट यवं कोस्ट सेविंग क दिनाक 792-22 को आईरोनार निर्यात में बारतिय स्तर पर उपलब्दी को हासल किये हैं और इसके कारण जेस जब्ली के यूनिट हैट श्री मनिश कुपता जी जेस जब्ली ओएंडम हैट श्री संदीप मिश्रा जी इनड़ी मैनेजर श्री कनगराज जी यहुम सभी उच्छ के मंडल जी वाइंडम मैनेजर श्री आर राजाराम जी एच्छोडी श्री कार्तिक जी श्री मदू सूधन जी यहुम श्री राजमोहन जी सी एंड़े हैट श्री विजे प्रकाश जी ने भी इस महस्पून कारिये के लिए सबी करमचारियों को इसके लिए अपनी और से उ के लिए उम शुब कामनाई जाहिर किये हैं हमारी जेज़वली पारादी बंदरगा पर निरंतर उपलब्धियां हमारी चन्ने इरादा इंजिनियरिंग वर्क्स फ्राइट लिब्टन संस्ता पारादी पोर्ट संस्ता के जेज़वली आयोएटी टर्मिनल में आईरनार को वेगन द्वारा अनलोड कर उसे जहाजों में निर्यात किया जाने की कारिये को करती आ रही है हाईस्ट इवर इनियर डे आफ लोडिंग पिछले आगस साथ नो दो जार बाइस को यमवी एक्वाजेनी जेज़वली आयोएफ जहाज में से एक लाक तेरा जार मेट्रिक टन को लोड कर भारत के सभी बंदरगाहों में आईरनार को एक दिन में अधिक मात्रा की लोडिंग क्वांटिटी की उपलब्दी को हासिल किये हैं हाईस्ट इवर इनियर पारादी पोर्टफर कार्गो हैंडलिंग पिछले आठ नो दो जार बाइस को पारादी बंदरगाह में आईरनार फाइन से हम सभी प्रकार की कारगो निर्यात में भी अत्यदिक मात्रा में एक लाग पचास जार चालिस मेटिक टन को जहाज यमवी एकवाजेनी जेस जब्यू आईएफ जेस जब्यू आईएटी में अपनी सटी कियो जना ये हम बेहे सुरक्षा पूर्वक हमार संतुष्टी जाहिर किये हैं और इसके कारण जेस जब्यू के यूनिट हैट श्री मनीश कुपता जी जेस जब्यू आउपरेशन मेनेजर श्री देवेंदर पती जी और सभी उच्चेदिकारियों ने इसके लिए हमारी जेस जब्यू क्रूट टीम की प्रसंसा करने के साथ प्रसंसा पत्रपरदानकर अपनी आभार व्यक्त करते हुए अपनी शुपकामनाई जाहिर किये हैं और हमारी संस्ता के रिसिजडन्ट मैनेजर श्री हके मंडल जी वाईंड़ मैनेजर श्री आर राजा राम जी एचोडिज स्री दिलिव जेना जी श्री निरंजन मिश्रा जी श्री दास कुपता जी श्री कार्तिक जी श्री अम्रेश जी सी एंड़ाई हेड़ श्री विजे प्रकाश जी ने भी अपने सबी करमचारियों को अपना आभार व्यक्त करते हुए अपनी शुपकामनाई जाहिर किये हैं। हमारी क्रोमनिस के साथ जुड़े रहिए और अगर आप हमारी अपडेप की जानकारी को प्राप करना चाहते हैं। हमारी क्रोमेडिया योट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद।